अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या?
सच में Barcelona के फैंस करे तो करे क्या, बोले तो बोले क्या। इस परफॉर्मेंस के बाद तो उनके पास कुछ बचा ही नहीं बोलने के लिए कि कैसे Barcelona टीम को डिफेंड भी करें वो, क्योंकि मैच स्टार्ट होने से पहले ही पता था Barcelona बाहर हो चुकी है यूएफए चैंपियंस लीग से, क्योंकि इंटर मिलान ने विक्टोरिया प्लीजन पिज्जा जो भी टीम है हरा दिया था, तो पहले ही पता था इनको, तो उनको एटलीस्ट इस मेंटेलिटी के साथ जाना चाहिए था कि वो BAYER MUNICH को हराएं कैंप नौ में, एटलीस्ट उनके फैंस तो खुश हो, कुछ तो उनको खुशी का मौका दे, वो सेलिब्रेट करें। लेकिन नहीं, तुमने अगर शुरुआत के पांच मिनट में ही लग गया ऐसा कि Barcelona आई ही है मैच हारने के लिए, कोई इंटेंसिटी नहीं किसी प्लेयर में, कोई इंटेंसिटी नहीं कि वो मैच खेलने आए और हराने हराएंगे। लाइक एकदम बोरिंग गेम खेल रहे थे, एकदम बोरिंग। मुझे एकदम Barcelona का गेम एकदम बोरिंग लगा। जो पहला गोल हुआ था सर्ज गनाबरी का, पहले तो Barcelona की जो डिफेंस लाइन थी काफी हाई खेल रही थी और काफी ज्यादा एक्सप्लॉइट हो रहे थे, और BAYER MUNICH के जितने भी प्लेयर है easily getting behind defence, easily run बना रहे थे और गेटिंग बिहाइंड भी हो रहे थे। जो पहला गोल हुआ था सादियो माने का, सर्ज गनाबरी का बहुत ही अच्छा पास था और वो बेलेरिन के साथ वन टू वन था सादियो माने, और सादियो माने उस चांस को मिस करने नहीं जा रहा था और शानदार क्लिनिकल फिनिश। सेकेंड गोल भी सर्ज गनाबरी ने ही सेट करा था, उसका ही प्रोवाइड था और एग्जैक्टली सेम तरीके से ही गोल हुआ, वो भी क्लिनिकल फिनिश था चॉप मोटिंग का। वो चॉप मोटिंग ऐसा प्लेयर है, वो लाइक गेम तो स्टार्ट नहीं कर रहा, लेकिन जब भी आ रहा है BAYER MUNICH के लिए खेल रहा है और वो गोल करके जा रहा है। आज वो स्टार्टिंग इलेवन में था, तो भाई गेम ऐसा लगा ही नहीं कि वो गेम जो है Barcelona जीतेगी, कोई किसी भी कॉज, उनके कोई प्लेयर में कोई इंटेंसिटी नहीं दिख रही, उनकी डिफेंस लाइन तबाह तबाह हुआ पड़ा है, कुछ लग नहीं रहा, कोई फॉर्मेशन नहीं है, कुछ नहीं हो रहा है। कोई भी प्लेयर, कोई भी प्लेयर Barcelona के साइड से स्टैंड आउट नहीं था। तुम किसी का नाम लो, रॉबर्ट लेवांडोव्स्की कहीं आसपास भी कहीं दिखा ही नहीं। रॉबर्ट लेवांडोव्स्की, रॉबर्ट लेवांडोव्स्की जब भी जरूरत पड़ती है ला लीगा में वो आता है, डिलीवर करता है, गोल करता है, लेकिन वो गायब है चैंपियंस लीग में। मुझे पता नहीं क्यों गायब है, क्यों, I think वो बहुत ज्यादा प्रेशर ले रहा होगा जो भी। और मैच स्टार्ट होने से पहले ही जावी ने यह बोल दिया था कि ये रिवेंज मैच है Barcelona के लिए, इवन ये रॉबर्ट लेवांडोव्स्की के लिए भी रिवेंज मैच है, लेकिन यार कहीं दिखा ही नहीं, तुम्हारा रिवेंज मैच है और तुम ऐसे आओगे एकदम बोरिंग खेलोगे, कोई इंटेंसिटी नहीं लग रहा है, प्लेयर में कोई एनर्जी ही नहीं है, तो कैसे होगा ऐसे, कैसे होगा? डेम्बेले, जितने प्लेयर है, डेम्बेले, राफिनिया, जितने भी प्लेयर है, पेद्री, लाइक जब भी लालिगा में होता है कोई ना प्लेयर आता है और रेस्क्यू करके चला जाता है। अगर हार भी रहे हो तो वो लगता है कोई प्लेयर आया, स्टैंड आउट करा और मैच जिता के चला गया। लेकिन ये चैंपियंस लीग में ऐसा नहीं होता, पूरी टीम खेलती है और अगर सही से नहीं खेलेंगे तो नहीं होगा। और इस गेम में तो कोई प्लेयर, एक प्लेयर नहीं था जो कि तुम बोल सको कि उसका गेम बढ़िया था, कोई भी नहीं था, कोई भी प्लेयर स्टैंड आउट नहीं था, एक्सेप्ट मैं थोड़ा बहुत बोल सकता हूं तो बाल्डे सही था, अदरवाइज कोई भी प्लेयर मुझे लगा ही नहीं कि वो आउट, वो एकदम गेम से ही कटे पड़े हैं, कुछ था पता ही नहीं चल रहा। उनको लगा कि BAYER MUNICH है, ऐसे भी हराते आ रहे हैं, हमारा तो किस्मत ही नहीं है, हम हारेंगे जीतेंगे नहीं इनसे। ये भाई बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है। विक्रम बैताल वाली कथा चल गई है, विक्रम है Barcelona और बैताल है BAYER MUNICH, पीछे पड़े हुए हैं, कोई भी मैच आते इसलिए हरा के गए। ये गेम में तो भाई एकदम आसानी से हराए। पिछला जो BAYER MUNICH गेम तो वो लगा भी था कि थोड़ा कॉम्पिटेटिव, लेकिन ये तो एकदम ही out and out out class कर दिया भाई BAYERN MUNICH, out and out, हर हर क्षेत्र में, हर एरिया में आउट आउट क्लास कर दिया है। तो क्या इस परफॉर्मेंस के बाद जावी का क्रिटिसिज्म करना चाहिए? ऑब्वियसली होता जा रहा है, और I think criticism तो देखो होना ही चाहिए, क्रिटिसिज्म तो होना चाहिए, पूरी Barcelona ऑर्गेनाइजेशन की क्रिटिसिज्म होना चाहिए। इसके पीछे रीजन है कि तुमने इतने पैसे खर्च करे, इतने पैसे खर्च करे, पता नहीं क्या क्या बेच दिया, थ्री लेयर फोर लेयर, पता नहीं क्या क्या इन्होंने एक्सेस करा, क्या क्या बेचा Barcelona के इन प्लेयर को साइन करने के लिए। सात आठ प्लेयर तुम इतने बड़े बड़े प्लेयर लाए, और कहां जाने के लिए Europa League में, तुम चैंपियंस लीग में नहीं जा पाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जितने भी चीजें करी गई हैं, और मुझे लाइक ऐसा लगता है कि जो जावी है दिखता है कि वो इनएक्सपीरियंस लग रहा है मुझे। मतलब इसके पीछे रीजन ये है कि अगर कोई टीम को अगर तुम रिफॉर्म कर रहे हो, बना रहे हो, बिल्ड कर रहे हो, तो थोड़ा टाइम लगता है, धीरे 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 धीरे। और मुझे लगता है पूरी Barcelona की जो बोर्ड है इंक्लूडिंग जावी, सबने सोचा है कि हम चैंपियंस लीग की टीम इतना जल्दी बना देंगे। तो लाइक तुम्हें एक टीम चाहिए होता है यार, टीम चाहिए होता है, यूनिटी हो। इतने सारे तुम प्लेयर देखोगे एकदम नए हैं पिछले सीजन से, पिछले तो तुम बहुत ज्यादा प्लेयर को तुम ले आए, खरीदे, इतना जल्दी रिफॉर्म करने के चक्कर में पड़ गए कि हमें चैंपियंस लीग टाइम बिल्ड करना है, बनाना है, हम चैंपियंस लीग जीतेंगे। तो यार मुझे नहीं लगता यार, थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा टाइम देना चाहिए था, इतना ज्यादा रस नहीं करना चाहिए था। और मुझे यही यही रीजन लगता है कि Barcelona का अनसक्सेसफुल होना चैंपियंस लीग में यही रीजन है कि बहुत ज्यादा रस करा गया है, बहुत जल्दी रिजल्ट लाने की कोशिश करा गया है, फैंस को खुश करने के लिए बहुत ज्यादा साइनिंग करा गया है। मुझे लगता है कि थोड़ा टाइम देना चाहिए था, थोड़ा टाइम देना चाहिए था, इतना प्रेशर नहीं देना चाहिए था, इतना इतने इतने ज्यादा साइनिंग्स नहीं करने चाहिए थी एक बार में। बट ठीक है यार, अब बात वही है कि अब सब कुछ कर दिया गया है, अब सबको पता है barcelona europa league में जा रही है, और I think अगर Europa League में भी जा रही है Barcelona तो वहां भी उनके राह आसान नहीं है, क्योंकि Europa League में इस पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग टीम है। आर्सेनल है वहां पे, मैनचेस्टर यूनाइटेड इंतजार कर रही है, एटलेटिको और लालीगा के तो तीन टीम ऑलरेडी चले गए Europa League में। एटलेटिको मैड्रिड जो कि आज ड्रॉ खेला वो भी जा चुकी है, सेविया ऑलरेडी जा चुकी है, और आज Barcelona. तो तीन टीम लालीगा के ऑलरेडी जा चुके हैं Europa League में। और Europa League में पहले से यूवेंटस तो है ही, मैनचेस्टर यूनाइटेड तो है ही, तो उधर भी बहुत दमदार और बड़े बड़े टीम है, तो वहां पे भी जीतना बहुत ही मुश्किल है। अगर इस मेंटेलिटी के साथ जाएंगे, इस परफॉर्मेंस के साथ जाएंगे तो बहुत ही मुश्किल है। जावी को अब काम करना पड़ेगा, क्योंकि ये लालीगा नहीं है और ये लेवल बढ़ जाता है जब भी चैंपियंस लीग। चलो Europa League में थोड़ा कम होगा, लेकिन टीम इस बार बहुत अच्छी अच्छी है, आर्सेनल काफी सही परफॉर्म कर रही है, और I think मैनचेस्टर यूनाइटेड का परफॉर्मेंस भी काफी सुधरा हुआ, तो वहां भी उनको बहुत ही टफ टफ कंपटीशन मिलने जा रहा है। अब Barcelona के लिए चैंपियंस लीग तो नाइटमेयर ऑलरेडी हो चुका है, इतना एम्बेरस होना पड़ जा चुका है। पिछली बार भी वो नहीं जा चुके, नहीं जा पाए नेक्स्ट राउंड में, इस बार भी वो ग्रुप स्टेज से ही बाहर हो गए। दोनों पिछले सीजन और इस सीजन दोनों में इतना एम्बेरसिंग हो चुका है पहले ऑलरेडी। तो I think I think for the sake of fans, for the sake of इतना ज्यादा साइनिंग्स और पता नहीं क्या क्या बेचा है, पता नहीं क्या क्या करा है, तो एटलीस्ट Europa League में ये सही परफॉर्म करे कि इनके फैंस को थोड़ा थोड़ा बहुत खुशी मिले, अच्छे नींद सो सके, अच्छे से खा सके।